परेशान है कि जब भी आप लोग डेटा डाउन ऑन करते हैं तो ऑटोमेटिकली telegram से आप लोगों के फ़ोटोज़ एंड वीडियोस डाउनलोड होने लग जाते हैं। अब ऐसे में क्या होता है कि हम लोग जैसे telegram में बहुत सारे चैनल या ग्रुप ज्वाइन करते हैं, अब ऑटोमेटिकली telegram पे बहुत सारी चीज़ें आती रहती हैं, फ़ोटोज़ वीडियोज़, तो वो ऑटोमेटिकली हमारी गैलरी में सेव हो जाती है, फिर हमें बार बार उसे डिलीट करने की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बहुत आसान तरीका बताऊँगा जिससे ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी, मतलब telegram का ऑटो डाउनलोड आप लोग बहुत आसानी से फिक्स कर सकते हैं। तो मैं आप लोगों से बस छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना ताकि नई वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिले। तो चलिए हम लोग जानते हैं किस तरीके से हम लोग telegram पर जो ऑटो डाउनलोड है उसको ऑफ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों को ऊपर यहाँ पर एक बार क्लिक करना पड़ेगा। जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक करेंगे फिर आप लोगों को जाना पड़ेगा सेटिंग्स में, और जैसे आप लोग सेटिंग्स में जाएंगे उसके बाद यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा डेटा एंड यूसेज। यहाँ पे थर्ड वाला सेटिंग्स में ये देख रहे हैं आप, तो डेटा एंड यूसेज पे आप लोगों को क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप लोगों को कई ऑप्शन शो करेंगे, लेकिन मैं आप लोगों को बताता हूँ आप लोगों को क्या करना है। यहाँ पर जैसे डिस्क एंड नेटवर्क यूसेज है फर्स्ट वाला, लेकिन हमें ऑटोमेटिक मीडिया डाउनलोड एक ऑप्शन दिख रहा है। तो यहाँ पे आप लोग एक चीज़ नोटिस करेंगे कि when using mobile data ये ऑन है, when connected connect connected on WiFi, so ये uh, सारी चीज़ें ऑन है। तो अगर देखिए मैं आपको फर्स्ट वाली चीज़ समझाता हूँ, जैसे कि when using mobile data, तो दस एम बी तक के आपके मोबाइल डाटा के फोटोज़ एंड वीडियोस डाउनलोड होंगे स्टार्टिंग में। तो ये आप मोबाइल डेटा का ऑफ कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं कि मोबाइल डेटा से मेरा डाउनलोड ना हो। और ये है ऑटोमेटिकली जब आपका वाईफाई कहीं से आपको ऑटोमेटिकली आप कनेक्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली डाउनलोड हो, तो ये वाला है। तो इन दोनों को ऑफ कर सकते हैं या फिर वाईफाई वाला आप लोग ऑन कर सकते हैं अपने हिसाब से। When roaming इसको भी ऑफ कर सकते हैं अगर आप टोटल तरीके से चाहते हैं कि कोई भी मीडिया मीडिया ऑटोमेटिकली डाउनलोड ना हो। तो इस तरीके से आप लोग telegram पे ऑटो डाउनलोड की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। सो I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।